पपू यादव को लेकर जो खबर मिल रहे हैं लॉरेंस गैंग ने धमकी दे दिया है पपू यादव को जान से मारने की धमकी दी गई है पपू यादव की टीम ने धमकी देने का दावा किया है सल्मान खान के मुद्दे पर पपू यादव को दूर रहने की धमकी दी गई है पपू यादव की तरफ से ओडियो क्लिप जारी किया गया है आपको बता दें कि हाली में पपू यादव ने लॉरेंस बिश्णोई को दो कौडी का गुंडा बताया था और अब पपू यादव को ही धमकी आ गई है और रुपेश हमें और ज्यादा जानकारी दे रहे हैं रुपेश क्या कुछ जानकारी मिली है पपू यादव की तरफ से एक आडियो क्लिप जारी की गई है और लॉरेंस गैंग की तरफ से दमकी दी गई है कि उस फोन का जो आटियो क्लिप writing कई करें उसमें कई धंकी भरी भरी रेस्ट इन पीस कर दिये जाओगे सांत रहो बरना तुम शांत कर दिये जाओगे इस तरह कि उन्होंने पोश्ट करके धंके दी है लेकिन यूए के नंबर से जो फोन कॉल आया था पपू यादव के मोबाइल नंबर पफोन आया था और उस मोबाइल पर जो वारतालाप होई उससे डरने की ज़रूरत नहीं है और वो आनन फानन में उसके बाद से चले गए थे मोबई उन्होंने बाबा सिदिकी के बेटे से वहापर मुलाकात की थी और वहीं से उन्होंने सल्मान खान से काफी देर तक उन्होंने बातचीत की थी कुल मिला करके पपु यादव ने जो पिछले दिनों जो चाहे वो जो बयान दिया या फिर उनका जो एक्षन था वो मुंबई चले गए सल्मान खान से वारताला बाबा से दिखी के बेटे से मुलाकात और उसके बात से कहीं न कहीं अब ये लॉरेंस विसनोई गैंग नहीं ये धमकी दी है या फिर मयंक सिंग कौन है क्या मयंक सिंग वाकई लॉरेंस विसनोई ग्रूप से जुड़ा हुआ है या फिर लॉरेंस विसनोई के नाम पर कई तरह की धमकियां जो पिछले दिनों जैसे ही लॉरेंस विसनोई का पुधित दिजा करें में या फिर प्रक्रणट चलु रहा है इसमें कई ऐसे तत्यव आमिया गए है जो लॉरेंस विसनोई गैंग के नाम पर कहीं रंगदारी मांग रहे हैं, कहीं किसी को धमकी दे रहे हैं, तो क्या ये उसी का एक अगला हिस्सा है, या फिर वाकई पपु यादव ने जो बयान दिये थे, जो उनका एक्शन था, उसक्रिया की कुछ प्रतिक्रिया हुई है, और लॉरेंस विसनोई गैंग से जुड़े हुए उनके लोगों ने इनको वाकई धमकी दी है, बड़ी जानकारी दे रहे हैं रूपेश हमें, और आज पटना में जबरदस्थ हल चल है, तीन बड़ी खबरें रूपेश हम तक पहुँचा रहे हैं, और सबसे बड़ी बात ये पपू यादफ को जो धमकी आईए, ओडियो क्लिप के जरिये जब जाच होगी इसकी तब पता लगेगा कि धमकी कहां से आईए